आज का इस यात्रा का सबसे मुश्किल पड़ाओ जो सबसे को यहां पर उतरना निशे उतरना एक अपने आप में बहुत ही बड़ा साइलेंज है और आपको देखाई दे रहा है यहां पर हमारे साथ ही कलिक्स एक दूसरे का हाथ पकड़ते होए निटे उतर रहे हैं और इतन करना के रुब में बैता हुआ और अभी तब पानी का सब्सक्राइब का जो नजरा होगा अपने आप में देखने लाइक होगा और कापने तारीफ होगा और इसी तरह जर्णा नीचे बहती है और आपको सामने देखाई जा रहा है वहां से भी पानी निकलता है वहां पर भ अभी पहाड़ों में बारिष होता है तो वहां से सहलाब को वहां के बिख्टी को पफ्षरों को साथ में बहता हुआ साथ में लेकर आता है और इसी तरह बिखे चीनाब नजी में जाके भी जाता है हम निचे शीनाब दरिशा नजी के और पौन्चु के है थोड़ी दर में आप पहुच जाएंगे और विस में एक मैं आपको बहुते खुश्चुरत धरना वाटरफाल देखा रहा हूं एदेखिए बहुते खुप्शुरत नजारा और इतना खुप्शुरत नजारा है कि मैं बयान नहीं कर सकता और आसपास हर्याली और ये पंचियां सुमुदूर आवाज निकालते हुए और पर्दूशन ख्री इस बाता बरंड में ब्रमाते हुए और इस खुप्शुरत पल को मैं अपने क्यामरा में कहत करना हूँ इस वीडियो को मात्यम से जिसना आनन्द मैं ले रहा हूँ जो मुझे आनन्द प्राफ्त हो रहा है ये आनन्द इस आनन्द का अनुबब आप ल और एक और इस देखे वातपल्प अरना कि अज़िए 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 और एक और वाटरफाल पानी उपर से गिरता हुआ पानी नहीं यहां से उपर से दूद गिर रहा है एक घरना के रूप में नीचे गिर रहा ऐसा होता हुआ हुआ क्या बात है बहुत है खुश्चुरत ना जा रहा है मैं कहूं हूँ तो किसी साइट जन्नत इसी को कहते हूँ अगर एसी खुश्चुरत रमणी इस्तल में और पॉलिशन फिरी बातावरंड में और एसे नेसर के साथ में अगर आज के इस परदूसित इंसान को रने का म मौका मिले तो कहीं ने कहीं उनके आयू भी बढ़ जाएगी और साथ ही साथ उन लोग को हम लोग सभी को नीरों के खाया भी मिलेगा पर खुश्चुरत नजारा मैं आपको देखा रहा हूं जूर से देशा कि मैंने धरना दोनों धरनों को नजीक से मैंने आपको मेरे वीडियो के द्वारा माध्यम से मैंने आपको देखाया था इस दोनों धरना से जो पानी आता है इस पानी मैं आपको देखा दूं पानी पानी बढ़ता हुआ और यहां तक आपको यह साथी एमाउंट में पानी देखाई दे रहा है और आप देखते जाएंगे तो आगे जाके यहां पर यह बालु रेती के अंदर पानी बिलुपता हुआ अब दोबारा से उबरता होगा और इसी तरह कि आपको देखाई जरा है चिनाब नदी नदी भारत के पवित्र नदियु में से एक नदी है इसको तंद्रा भागा के नाम से जाना जाता है यहां पर जो भी अनुस्तान करते हैं धार्मी को अनुस्तान लगाए जब प्रिति पक्षिस रात में पित्रों को पिंडदान किया जाता है इसी नदी के तलटी पर आकर पिंडदान किया जाता है माना जाता है कि जब हम यहां पर आके अपने पित्रों को फिंडदान करते हैं तो पित्रों को फिंडदी जाही उनको प्राप्ता होता है और एक ऐसी नदी है चिनाप नदी जुद्मैटल के लावलिस्तिकी में पाकिस्तान में जाके सत्रुस नदी में विलकी है इस नदी की टोटल लंबाई है 943 943 किलोमीटर लगबग लगबग एक अजार किलोमीटर के आसपास है और इसकी गहराई अगर मैं आपको बता दूँ तो आपको विशास नहीं होगा और यह लगबग लगबग 70 मीटर 70 मीटर गहरी है और यह बहुत एक खुशुरत नजारा चिनाप नदी का एमाता चंद्रा भागा जी का परतक से आप दर् और यहां पर इस्टिन पानी का बहाओ काफी तेज है और एक और नजार आपको बता दूँ जब आप देखे देखके और अंदर अंदर परफुलित होंगे और खुशी से दूम उठेंगे एसी नदी के उपर जो बनाया जा रहा है विशु का सबसे उचा पूल जिसको सिना आप प्रीज के नाम से जाना जाता है यह विशु का सबसे उचा पूल है और यह उदंपुर शिरिनवर बारा मुला प्रजेट के अंदर का आने वाला चिनाम नदी के उपर बनाया जाने वाला और जम्मू कस्मिर इस्टेट के अंतरगत रियाशी डिस्टिक्ट कौडी और वकल जो गाउं के विश्ट जो तिनाम नदी बेती है उसके उपर यह पूल बनाया जा रहा है और एस पूल का जो टोटल उचाई है यह नदी के उपर ही तलाटी से उपर जो डेक लेबल है 359 मिटर जो विश्टो का सबसे उचा टावर पेरिस का आइफल टावर है उससे भ भारत देश का गोरबही नहीं बलकि एक इंजिनेरिंग मार्बल भी है जब एक प्रोजेक्ट बनकर तैयार हो जाएगा तो राष्ट वसमर्पत किया जाएगा भारत के पूरा भारत को टायरेक्ट रेलमार्ट के द्वारा जमुक्त कस्मिर के अंतरगत स्रीनगर से डायरेक तो खुशुरत पल बहुते जल्दी आएगा आगामी आने वाले एक दो साल के अंतरगत ब्रीज बनके तैयार होगा आप सबी को लेलमार्ट के द्वारा इसी पूल के उपर से गुजरते हुए श्रीनगर सक पहुँचने का मौका मिलेगा तो आप देख रहे हैं आप देज है और नधी के ठोर के और में अभी मैं हूँ क्या बात है बहुते खुशुरत नजारा और इसको अभी जैसा की मई का मैना है दिरे दिरे गर्मी बढ़ रहा है जैसे गर्मी बढ़ेगा और पहाड़ों में ब्रप पिगलने का सिल्सला जारी है जैसे ब्रप पिगलता जाएगा इन नधी का पानी का जो भूली मुए क्वांटिटी जिनों दिन परती मिनिट बढ़ता ही जाएगा और काफी अधक बलकि मैं बता दूं आपको जो मेरे साथी कलिक्स यहां पर खड़े हैं यहां तक प पानी पहुच जाएगा और सिनाब नती उसके आसपास का आसपास की पहाडियों का खुपकुरत नजारा और पहाडियां खुपकुरत हर्याली घांच और फेड़ पोदों से ढखा हुआ एकल-कल बहती हुई खिनाब नदी आप सभी सैलानियों को आप सभी यूटूब यूटूब की वीडियो देखते हैं आप सभी को आकर यहां शाच शाच दर्शन करने के लिए आपको कहीने कहीं बोला रही है वाविसे में जब कभी प्रोजेक्ट बनकर तैयार हो जाएगा और आपको जब सिरी नगर जाने का मौका मिले तो आप यहां पे चिनाब फूल क मेरूठी का आनद मिले सकते हैं स्कुब्सूरत पल को इस खुब्सूरत नजारा को अपने साथ ही संगी प्रोजे के साथ में क्यामरा में ग्यट कर सकते हैं और अपने मेमोरी में हमेशा आमेशा के लिए आप रख सकते हैं तो ये था मेरा आज का यात्रा जिनाप नजी तक बहुत ही शांग्रे और बहुत ही पंजस्टेट और बहुत ही डेंजर रोड के द्वारा यहां तक पहुंचा हूँ आप सबी को ये पुश्चुरत नजारा के लिए तो दोस्तों किरपया इस वीडियो को अंततक देखें अपना कमेंट सुझाब भी दीजिएगा साथ ही मेरे चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर करिएगा ताकि और साथ ही बंटी के बेल के आइकन को भी जरूर प्रेस करिएगा ताकि इसी तरह मैं आप को मेरे यूट्यूब चैनल के माध्यम के द्वारा और अपने वीडियो के माध्यम से आने वाले दिनों में ऐसा ही बहुत खुशूरत नजारा और नया नया चीज आप तक पहुचा सकूँ और शाते में आप तभी को कहना चाहूँगा देशा की पूरा विश्व और भारतवर्श डेल्डी कोबिट 19 कोरोना वाइरस से जूज रहा है और इससे बहार आने की जत्तो जहत को सिष कर रहा है और इस समय में किरपया आप सुरक्षित रहें शाते आपने परिवार को भी सुरस्चित रहें और देशा के अमारे समाने निये प्रदान मंत्री नरेंदर मोदी जीनिक का एक नारा है जो गज की दूरी मास्क है जरूरी इसी तरह लगातार आप मास्क बैन के रखें और लोगों से दूरी आप बना के रखें बना आवस्यक पॉप्लिक प्लेस में तो उन तक उनसे मिलने न जाएं और उनको भी अपने पास आने के लिए मनाई करें साथे उन लोगों को भी गाइट करें उन लोगों को भी प्रशाइद करें और साथे ही एवरी हाफ एन आउर इंटरवल में आप पानी पीते रहें ताकि हमारे बोडी में ऑक्सिजन और साथे ही हेल्दी फूट खाएं प्लीज कीव सेफ भी हेल्दी भारत माता की जै